Hello everyone, welcome to my channel. कैसे हो फैमिली? उम्मीद करती हूँ गाइज आप लोग सब बहुत अच्छे होंगे और हैप्पी क्रिसमस। तो गाइज ये क्रिसमस का है, तो क्रिसमस का ही दिन था, तो करीब रात के आठ बज गए थे और मेरे हस्बैंड ऑफिस से आ गए थे। और क्रिसमस ट्री ना एक्चुअली बेड के अंदर रखा हुआ था, तो मुझे निकालने के लिए ना इनके हेल्प की ज़रूरत था, क्योंकि मेरे से बेड उठता नहीं, तो इसलिए नहीं तो मैं डेकोरेट सुबह में ही करके रखती। तो ये पिछले साल ही मेरी बेटी के लिए छोटी सी उस समय ना, तो छोटा सा ट्री लाई थी। एक्चुअली यहाँ पे मिल भी नहीं रहा था बड़ा ट्री, तो उसको थोड़ा सा खुश करने के लिए। और छोटा छोटा फेस्टिवल ना ऐसे इंजॉय करने में बहुत मज़ा आता है यार, सच सच में फैमिली के साथ में। तो ऐसा क्या, ऐसा फील ही नहीं होता कि हाँ हम लोग मतलब ऐसा क्रिसमस है नहीं। मेरी बेटी भी बहुत खुश होती है। जैसे यहाँ पे वो है चर्च वगैरह है नहीं, छोटा सा सिटी है यहाँ पे मेरे जहाँ पे मैं रहती हूँ, तो चर्च वगैरह है नहीं, तो वहाँ जाने का भी नहीं। जैसे कि एक बच्चे को लेकर चल जाए तो उन लोग को भी लगता है कि हाँ चलो मम्मा घुमा दी, क्रिसमस का मुझे छुट्टी मिला है तो कुछ तो होना चाहिए। तो इसलिए मैं घर पे ही सोचती हूँ कि इसको मतलब ऐसे ही मैं पिछले साल ही उसको ले आई थी, तो थोड़ा सा डेकोरेट वगैरह मेरे हस्बैंड मैं भी मिल के लाइट वगैरह जो घर का था ना वो लगा दी हूँ। और केक तो एक्चुअली मेरे पास केक ना वो इस इसके पापा का बर्थडे था ना अंशिका का, तो वो रखा हुआ था, तो अभी ज़्यादा कोई केक खाते नहीं है, तो फिर मैं वो लाई नहीं केक, नहीं तो मैं हर साल क्रिसमस पे केक भी लाती थी तो और भी अच्छा लगता था। ऐसे अच्छा था, मतलब केक तो था इसलिए मैं नहीं लाई। तो यहाँ पर देख सकते हैं गाइस, ये है पत्ता गोभी, और पत्ता गोभी से ना मैं मंचूरियन बनाने जा रही हूँ। तो आज तो कुछ स्पेशल होना चाहिए क्योंकि आज है क्रिसमस, तो मेरे हस्बैंड का पसंद का उनको बहुत फेवरेट है मतलब मंचूरियन। तो सिर्फ सूखा हुआ, सिर्फ गार्लिक अदरक वगैरह डालकर जैसे रेस्टोरेंट में मिलता है ना, बिल्कुल वैसा ही बनता है गाइस। तो मैं यहाँ पे पत्ता गोभी को कर ली हूँ चॉप, उसी में ग्राइंडर में मैं लहसुन को ज़्यादा डाली हूँ और थोड़ा सा अदरक और मिर्ची को सबको मैं चॉप कर ली हूँ बिल्कुल बारीक। Hello guys,
So family, we will
I am ready, yes. So guys अभी देख सकते हैं इधर क्रिसमस ट्री रेडी हो गया है, आप लोग बताइएगा।
वो
एक छोटा सा प्यारा सा, इधर आओ ना बेटा आप देख सकते हो गाइज, ये है केक प्यारा सा। और
और ये छोटे छोटे लाइट्स तो देखिए ना गाइस, क्यूट क्यूट।
हम्म,
ये बड़े वाले को थोड़ा डरावने लग रहा है मुझे।
और मेरी बेटी खुश करने के लिए इतना छोटा छोटा सा सेलिब्रेट कर लेते हैं, है ना। मेरी क्रिसमस, मेरी मेरी क्रिसमस
Merry Merry Christmas.
करो।
Merry Merry Christmas.
सबसे पहले गाइस सबसे पहले गाइस मैं सोची कि चलो मेरी बेटी को केक के लिए उसको ज़्यादा लग रहा था तो पहले केक कट कर लेते हैं, उसके बाद गरम गरम मंचूरियन क्या है ना गरम गरम खाइए तो अभी ज़्यादा टाइम नहीं हो रहा था तो मेरे हस्बैंड को भूख नहीं थी तो सबसे पहले मैं देखिए थोड़ा बहुत फ़ोटो निकालते हैं और मेरी बेटी को ही मन था कि मम्मा फ़ोटो निकालेंगे। मतलब ऐसा होता है ना कि फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करने का ऐसा फेस्टिवल है ना, मौका मिल जाता है साथ में इंजॉय करने का। तो मैं तो भैया छोटा छोटा फेस्टिवल भी पूरा एंजॉय करती हूँ, हर फेस्टिवल को मनाती हूँ। और ये सब ना अगले वीडियो में देखे ही होंगे कि मेरी बेटी कितनी खुश हुई, सेंटा उसको अभी तक पता नहीं कि सेंटा ही उसको गिफ्ट देता है। हर बच्चे को यही लगता होगा कि सेंटा ही आकर गिफ्ट देते हैं एक्चुअली। सेंटा तो उसके लिए क्या है वो पता ही नहीं है उसको कि पापा ही देते हैं, क्योंकि मेरे हस्बैंड ना रात को ही जाकर उसके लिए ना ले आए थे एक्चुअली जो उसको चाहिए था, क्योंकि हम लोग को सब माँ बाप को सबको पता होता है कि बच्चे को क्या चाहिए रहता है। तो उसको मैं पिल्लो के पास मैं ही रख हर साल की वैसा ही है, बच्चा बहुत खुश होती है। आप लोग भी करते होंगे मुझे मालूम है। यहाँ पर देखिए केक कट हो गया और आपको भी दे रही है मेरी बेटी, आप लोग भी ले लीजिए, प्यार से दे रही है। फिर मैं बोली आप खा जाओ बेटा। <laughs> तो यहाँ पर केक एक्चुअली था इसलिए नहीं लाई, नहीं तो फिर
और खाओगे पापा?
नो नो तुमको खाने का इच्छा हमको पता है।
क्या होता ना केक को ज़्यादा दिन फ्रिज में भी रखने से ना अभी
मुझे चेरी खाना है।
खा लो।
लाती तो फिर वो नहीं ख़त्म होता तो वैसे ही
खा लो।
खाओ।
रह जाता।
चॉकलेट
<laughs> इसको खाने का मन है ना तो हम लोग को
और क्या होगा पापा?
दिखाओ वो।
और क्या होगा पापा? खाए के मन है अपने हमको बोलती है। और क्या होगा पापा?
सो फैमिली थोड़ा सा टाइम स्पेंड करने के बाद, मज़ा करने के बाद अब आ गई हूँ किचन में अपना काम करने। तो यहाँ पर देखिए पत्ता गोभी में ना एक कॉर्नफ्लोर जस्ट आज ही मंगाई हूँ, क्योंकि मुझे पत्ता गोभी का रखा हुआ था, मंचूरियन बनाना था। तो कॉर्नफ्लोर ईजिली यहाँ पे मिल जाता है हर दुकान में। तो यहाँ पर मैदा और कॉर्नफ्लोर दोनों को, मैदा थोड़ा मैं कम ही डालती हूँ, कॉर्नफ्लोर ज़्यादा डालती हूँ, उससे क्या होता है वाइंडिंग जो अच्छा बनता है। तो इसमें देखिए थोड़ा सा हल्दी पाउडर और मिर्ची पाउडर और जीरा और काली मिर्च का पाउडर डाल दूँगी और ये सबको ना मैं अच्छे से मिक्स करके नमक डालकर और जितना साइज़ का बना सकते हैं और वो बना लेती हूँ। इसमें देखिए थोड़ा सा जो लहसुन का पे वो की हूँ ना चॉप, वो भी डाल दे रही हूँ और थोड़ा सा पत्ता गोभी ना मैं रख दे रही हूँ इसी चॉप वाला ही। मेरे हस्बैंड को ना सब चीज़ थोड़ा बारीक बारीक पसंद है, अगर आप चाहो तो स्लाइस में भी काट कर आप फ्राई कर सकते हो और शिमला मिर्च भी डाल सकते हैं। एक्चुअली शिमला मिर्च मेरे पास था नहीं इसलिए मैं नहीं डाली और शिमला मिर्च उतना पसंद नहीं आता है मेरे हस्बैंड को इसमें। तो इधर देखिए थोड़ा मुझे कम लगा तो मैं और डाल दी हूँ और देखिए थोड़ा मिलाने के बाद वो मुझे पानी का बिल्कुल आप ज़रूरत ही नहीं पड़ता है, खुद उसी में वो सारा पत्ता गोभी क्योंकि उसमें मॉइस्चर रहता है ना थोड़ा सा, तो उसी में हो जाता है। तो मैं थोड़ा सा ऑयल लगाकर हाथ में और इसको जितना आप कर सकते हो बड़ा छोटा जो भी साइज़ का, तो मैं थोड़ा सा बड़ा बड़ा साइज़ का ही कर रही थी एक्चुअली। इसमें करीब बीस ऐसे मंचूरियन हुआ था बॉल। तो यहाँ पर देखिए मैं बना लेती हूँ सारा। सो फैमिली यहाँ पर ना मैं सिर्फ पत्ता गोभी से बना रही हूँ, आप चाहे तो इसमें और भी वेजिटेबल जो आपको पसंद है वो डाल सकते हैं, जैसे गाजर हो गया, फ्लावर, गोभी वगैरह। तो तब तक मेरा आधा बन रहा है तो मैं एक जार डाल के ट्राई कर रही हूँ कि कहीं मतलब कभी क्या होता है ना कि आपका कम रहता है तो फटने का भी डर रहता है तो सारा डालने के बाद ऑयल सारा ख़राब हो जाएगा। तो एक मैं ट्राई की अच्छा रहा तो फिर मैं देखिए डाल दे रही हूँ सबको। और इसको ना बिल्कुल आप हाई फ्लेम में एकदम धीमा की थी और जैसे ही मैं सारा डाली तो थोड़ा सा हाई ज़्यादा कर दी क्योंकि ऑयल ना ठंडा हो जाता ज़्यादा डालने के बाद। फिर मैं धीमा कर कर उसको आराम से करीब पंद्रह मिनट लगता है सेकने में धीमे धीमे गैस पर। और जितना अच्छा से सीखता है ना उतना टेस्टी लगता है क्योंकि अंदर में मैदा रहता है कॉर्नफ्लोर तो ये सब कच्चा रह जाएगा ना तो मुँह में अच्छा नहीं लगता है। तो देखिए यहाँ पर मैं फॉग से साइड साइड करके उसको अच्छे से मैं लाल कर लेती हूँ। यहाँ पर आपको गाइस दिख रहा होगा कितना क्रिस्पी कितना क्रंची बना है सच में। मुझे मत, मुझे ना तो मेरे हस्बैंड का बर्थडे था ना तो मैं बोल रही थी कि मैं घर पे ही बना देती हूँ, लेकिन मेरे हस्बैंड का मन था बाहर में और थोड़ा बर्थडे है तो Celebrate तो करना बनता है, इसलिए नहीं तो मैं घर पे बिल्कुल जैसा वहाँ पे खाई थी ना बिल्कुल वैसा ही टेस्ट था। तो देखिए सबको मैं निकाल लेती हूँ दो बार कर कर, आवाज़ सुन सकते हो आप। और यहाँ पर मेरी बेटी को ना बॉल जो सूखा रहता है ना उसको इतना पसंद है कि आधा वैसे ही ख़त्म कर देती है। वो देख सकते हैं एक बार निकाली ना आधा ऐसे ही लेके चली गई। और उसको ग्रेवी वाला उतना पसंद नहीं आता क्योंकि थोड़ा सा मिर्ची वगैरह रहता है ना तो नहीं खाना पसंद करती है। तो मैं भी सोचती हूँ कि चलो कुछ तो वेजिटेबल भी है ना उसमें तो थोड़ा खा लेगी तो अच्छा ही रहेगा। तो बच्चे लोग भी इंजॉय करके खाते हैं तो अच्छा लगता है कि चलो जो मैं बनाई मेहनत की तो पसंद। यहाँ पे गाइस जब मैं उसका जो ग्रेवी बनेगा उसके लिए मैं देखिए सोयाबीन ऑयल ली हूँ। आप सोयाबीन ही ऑयल इसमें यूज होता है क्योंकि कोई भी चाइनीज़ फूड में। तो देखिए यहाँ पर जो लहसुन और थोड़ा सा पत्ता गोभी था और अदरक हरी मिर्ची को सबको मैं थोड़ा सा तेज़ फ्लेम पर फ्राई करूँगी क्योंकि मेरा बिल्कुल बारीक है तो करीब पाँच मिनट भी नहीं फ्राई करती हूँ। और थोड़ा सा मुझे तेल और लगा तो मैं और डाल दे रही हूँ। और इसको ना मैं आप चाहो तो जो घर पे आप रखते हो सोया सॉस चिली सॉस वो भी डाल सकते हो, लेकिन मेरे पास देखिए चेंज वन का और कॉर्न का ये मेरे पास मंचूरियन पाउडर है तो ज़्यादातर मैं इसी से बना लेती हूँ क्योंकि ये इजी पड़ता है। और वो ला मेरे पास ऐसे वो भी है लेकिन ये था पहले से रखा हुआ था तो इसको मुझे यूज करना था। तो देखिए इसको मैं ना थोड़ा सा वो पानी में मिक्स कर दूँगी और इसको मैं डाल दूँगी। इसमें सब रहता है, कॉर्नफ्लोर वगैरह भी रहता है। अगर आप चाहते हो ना चिली सॉस वगैरह जो भी है सोया सॉस, तो उसमें आपको थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर डालना रहता है। तो यहाँ पे मेरे पास था तो मैं इसको ना थोड़ा सा फ्राई करके देखिए मैं डाल दूँगी थोड़ा नमक डालकर और इसको बस मिक्स करना रहता है। और दो पाँच मिनट में यमी सा मंचूरियन रेस्टोरेंट स्टाइल बिल्कुल रेडी हो जाता है।
आपको जितना थिक ग्रेवी जैसा रखना रहता है, क्योंकि मुझे ना वो मेरे हस्बैंड को थोड़ा सा अभी सूखा खाएँ रेस्टोरेंट में ना तो इसलिए उनको सूखा ही पसंद था। तो मैं ज़्यादातर ग्रेवी वाला ही बनाती हूँ, क्योंकि थोड़ा सा मज़ा आता है उसको पीने में भी मसाले को, लेकिन मैं आज सूखा बना रही हूँ बिल्कुल। तो देखिए यहाँ पे थोड़ा ही पानी डाली हूँ और सबको मैं एक साथ बॉल डालकर मंचूरियन बॉल उसको मिक्स करूँगी। एक करीब पाँच मिनट तक मैं ऐसे धीमे गैस पर उसको होने देती हूँ। देखिए उसको सूखा बिल्कुल सुखा दे रही हूँ कि ऐसा कि सारा जो भी है मसाले वो मंचूरियन में आ जाए। और यहाँ पर बन के रेडी हो गया और इसको मैं निकालती हूँ झटपट, क्योंकि बिल्कुल अब खाना तो खाएंगे नहीं रात को, बस यही खाना था। रात को ऐसे भी ज़्यादा खाना खाते नहीं हैं हम लोग, थोड़ा बहुत जैसे रह गया ना सुबह का कोई भी सब्जी वगैरह दोपहर का, तो बस रोटी ही बना देती हूँ, क्योंकि रात को ज़्यादा खाना खाना अच्छा नहीं होता है, सोना रहता है इसलिए। तो यहाँ पर बस आज यही खाना है। और देखिए इसमें मैं धनिया पत्ता डालकर गार्निश कर लेती हूँ। उम्मीद करती हूँ गाइज आज का ब्लॉग आप लोग को ये मंचूरियन रेसिपी पसंद आया होगा।
Hello guys, welcome to my channel. मैं अभी आपसे मिल रही हूँ। कैसे हो? उम्मीद करती हूँ गाइस सब बहुत अच्छे होंगे। तो सो फैमिली, ये है यमी यमी मंचूरियन, देख सकते हैं बहुत ही प्यारा बहुत टेस्टी बना है। चलिए ट्राई करते हैं।
तो मेरे हस्बैंड को तो बहुत पसंद आया, वो तो बोल रहे हैं कि इतना ही कम क्यों बनाई, लेकिन पत्ता गोभी ना एक्चुअली आधा से ज़्यादा सूख गया था फ्रिज में रखने के बाद। तो यहाँ पर देखिए हम लोग भी खा रहे हैं, आप लोग भी आ जाइए गाइज, और आप लोग बताना कमेंट करना कैसा बना है। और आप लोग नहीं ट्राई किए हो तो एक बार ट्राई करना है। यहाँ पर मेरी बिटिया रानी भी आ गई, तो देखिए मेरे से फॉग छीनेगी कि मुझे आपका फॉग इस फॉग से खाना है। <laughs> तो देखिए अब खाते हैं हम लोग। उम्मीद करती हूँ गाइज आज का ब्लॉग आप लोग को पसंद आया होगा। पसंद आए तो एक चैनल को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को दबाइएगा। ऐसे ही मिलूंगी प्यारा सा नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए।